दा लाइफ आप ग्रनोला ग्रनोला अपनी रेस का लास्ट सर्वाइवर है उसने फ्रीजा और साइएंस की बज़े से अपना सब कुछ खो दिया था और उनसे बदला लेने की बज़े से वो यूनिवर्स की सबसे ताकतवर फाइटर बनता है प्लानेट सिरियल जहांपे एक दिन उनकी प्लानेट के ओफर फ्रीजा फोस एटक कर देते हैं और उनकी प्लानेट को कौंकर करने लगते हैं साइएंस मून की मदद से ग्रेट एप पर ट्रांस्परम होके अपनी आसपा सभी को मानने लगते हैं ग्रनोला अपने मा के साथ एक गर के अंदर छूपके बैटा हुआ होता है लेकिन फिर भी उन्हें एक सैयन टून लेता है जिसकी फेस पे एक स्कार्फ है ग्रोनोला उस सैयन को देखकर डर के मारे बेहोश हो जाता है स्री एलियन जैसे दसे करके उनकी मूनकुल बलस्ट कर देते हैं और सभी सैयन उनकी नॉर्मल फरम में आ जाते हैं लेकिन सैयन फिर भी नॉर्मल फरम में इससे ज्यादा अाकत बरहें इस तरफ बार्डॉक पह पी अपने नॉर्मल हमों चुकर होचा आने वले बार्डॉक है तुम जाओ मैं देखता हूं कि यहांपे आसपास कोई सर्वाइवर बचा है नहीं लिग बोलता है अचछा जल्दी करना क्योंकि फ्रीजा यहां पे आने वाला बार्डॉक अपना स्काउडर निकल के देखता है कि ये दुनों लास सर्वाइबर हैं और एक सर्वाइबर पाहरों में चूपा हुआ है बार्डॉक इन दोनों को लेकर उस लास सर्वाइबर के पास जाता है लास नेमिकें सर्वाइबर मुनेटो बार्डॉक को सेंस करते ही पर हमला कर देता है लेकिन बार्डॉक इजली उसकी हमले को रोक देता है मुनेटो रुख जाता है जब देखता है बार्डॉक के साथ दो सर्वाइवर है बार्डॉक उन्हें छुपे रहने को बोलता है क्योंकि थोरी देर बात फ्रीजा यहां पर आने वाला है मुनेटो बा गुनोला उट जाता है और वो बार्डॉक को देखे चिलाने लगता है मिनाटो जल्दी से अपना की इस्तेमल करके गुनोला को वेहोश कर देता है लेकिन हीटर्स भी वो आवाज सुनता है और उनके हुआ आ जाते हैं बार्डॉक अपना फेज चुपा लेता है और उनके फायर करता है और इस नमेखने और इस बच्चे को मानने का ओडर देता है र्ड़ोंas के ओपर energyけट करता है और के बाद इलेक्ट से अपना पेमेंट लेने आता है और पूछता है कि उसके लिए कोई नया जाब है या नहीं इलेक्ट बताता है कि फ्रीजा की रेदेरिक्शन के कारण सभी डरे हुए है इसलिए अभी उतना ज्यादा जाब नहीं है ग्रणोलो बोलता है कि यह कैसे और वक्त आने में फ्रीजा के साथ लेने के लिए वो उसकी मदद जरूर करेगा ग्रणोलो गुसे से वहां से चला जाता है इलेक्ट बोलता है कि दिन बाद दिन ग्रणोलो की ताकत बरती जा रही है उन्हें उसके पारे में कुछ करना परेगा ग्रणोलो अपनी लेकिन मुनेटो उसको Изह मना कर देता है क्योंकि फीजा इसे बहुत ही ज़्यादा देखता बर और बोलतर लगता है मुझे घराइगन बॉल की मदद लेना परेगा मुनेटो उसे बॉलता है की ड्र्यगन बॉल बद्ला लेने के लिए नहीं बने है ऐसे भी ट्विस्टर बॉल 40 साल पहले खो गया था और उसे डूनने के लिए तुम्हें पूरा प्लैनेट सास्ट करना पारेगा और वो सोने जाता है और ग्रनोला टीबी देखने बैठता है वो टीबी के अंदर देखता है किसी फार्मर को अजीब से देखने वाल मिला है वो इस बाल को देखते ही समझ जाता है कि वो ट्विस्टर बॉल है ग्रनोला समझ जाता है कि अभी ये वक्त है उसकी विश पूरा करने की ग्रोनोला उच जगे पे जाके टूइस्टर बॉल चुरा लेता है। ग्रोनोला दोनो ड्रागन बॉल से इटरनले ड्रागन ड्रामबा को समन कर लेता है। ड्रामबा बॉलता है वो उसका कोई भी एक उश पूरा करेगा with his limitation। ग्रोनोला उश करता है यूनिवर्स में सबसे ताकतवर fighter बनने की। ड्रामबा बोलता है कि मैं तुम्हें ताकतवर बना सकते हूं तुम्हारी potential की अंदर उससे ज्यादा नहीं। लेकिन एक दूसरा रास्ता है। अगर तुम एक condition accept करोगे तो तुम यूनिवर्स के सबसे ताकतवर fighter बन सकते हो। अगर तुम अपना life force क तुम यूनिवर्स के सबसे ताकत पर fighter बन सकते हो। लेकिन और सिब तीन साल के लिए उसके बाद तुम मर जाओगे। ग्रणोला उसकी condition को accept करता है। ड्रागन अपना wish पूरा करके वहां से चला जाता है। ग्रणोला अपनी पावर चेक करने लगता है। अपनी एक हाथ स ग्रणोला उसे एक finger सही हरा देता है। यह देखकर इलग बहुत ज़्यदा शौक हो जता है और पूछता है तुम इतनी जल्दी इतना ताकत पर कैसे बने। ग्रणोला उसको ड्रागन बॉल के बारे में बताता है। इलेक उसको बोलता है कि हमें फ्रीजा का लोकेशन अभ और नहीं गोकु और वजीता हैं गोकु और वजीता प्लानेट पे पहुंच थे घ ग्रुनोल औहुंस कर देता है गोकू अल्टर इंस्टिंग पे टांस पॉम होता है और दोनों फीर से फाइट करने लगते हैं ग्रोनोला उसको बताता है कि तुम कोई भी फ़र्म में टांस पॉम क्यों न हो जाओ मेरी अडाईटा ही तुम्हारी हर फ़र्म का विक्नेश देख सकता है ग्रोकू बेहोश कर देता है अगर तुम्हें इस फाइट के उपर एक डीटेल वीडियो चाहिए तो कॉमेंट में जरूर बता ना वजीटा फाइट के अंदर जोइन करता है अपना सूपर सेंड बलू एविलोशन के साथ ग्रोनला और वजीटा फाइट करना शूरू कर देते हैं कुछ देर बाद ग्रोनलो वजीटो को उपर पाउर करने लगता है और उसकी पेट की पेशर पॉइंट के उपर एटक करता है तब ही यहाँ पे मुनेटो आ जाता है इसी मौके का फाइदा लेकर गोकु ग्रोनला के एटक को रोग देता है मुनेटो बोलता है एक्शली मैंने तुमसे जूट बोला था एक सही ने तुमरी जान बचा है जिसका नाम है बार डॉक जो बिल्कुल गोकु की तरह दिखता है गोकु कन्फ्यूस होता है तब ही यहाँ पे वजीटा के बोलता है बार डॉक एक्शली गोकु का फादर है प्रोनला कहता है तुम मुने मुझसे जूट क्यों का मैं इतने सालों से उनके लिए काम कर रहा हूँ मनाटो बोलता है मैंने तुम्हारी जान बचाने के लिए यह किया था तो आज का वीटू यही पे खतम होता है अगर तुम एक ड्रागन बॉल का सच्चा फैन हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मात भूलना मिलते हैं अगले वीडियो पर